साथियों, जैसा कि हम सब जानते हैं, एक लंबी और मेहनतकश प्रक्रिया के बाद जम्मू कश्मीर की विधानसभा के गठन को लेकर जो डीलिमिटेशन कमीशन जिसका गठन किया गया था और चुनाव आयोग के साथ मिलकर उन्होंने एक बहुत लंबी प्रक्रिया उन्होंने की। डीलिमिटेशन कमीशन के honourable chairman honourable retired justice Ranjana Desai ji और उनके सारे मेंबरों ने यहां जम्मू संभाग के अलग अलग क्षेत्रों का दौरा किया। वहीं कश्मीर घाटी में भी अलग अलग क्षेत्रों का उन्होंने स्वयं दौरा किया। सभी राजनीतिक दलों के नेताओं से और सभी जो सोशियो पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनसे भी मुलाकात की, चाहे चुने हुए जिला परिषद के मेंबर हों, बीडीसी के मेंबर हों, पंची सरपंचीज हों, समाज के इंटेलेक्चुअल्स हों, पत्रकार बंधु हों, सबसे डीलिमिटेशन कमीशन के सदस्यों ने मुलाकात की और उनसे सुझाव लिए, उनसे चर्चा हुई और अंतोगत्वा एक ड्राफ्ट रिपोर्ट जो कि रिकमेंडेशंस के रूप में डीलिमिटेशन कमीशन के मेंबरों ने अपने एसोसिएट मेंबर्स जो जितने भी चुने हुए ऑनरेबल मेंबर पार्लियामेंट्स हैं उनके साथ वो रिपोर्ट शेयर की और जिसमें बहुत महत्वपूर्ण तथ्य सामने निकल कर आए हैं। पहली बार जम्मू कश्मीर के अंदर एसटी कम्युनिटी को पॉलिटिकल रिजर्वेशंस मिली है। सत्तर साल जम्मू कश्मीर के अंदर जो एसटी कम्युनिटी के लोग थे, जिसमें गुजर, बकरवाल, गद्दी, सिप्पी कम्युनिटी के लोग हैं, वो मांग करते थे कि जम्मू कश्मीर के अंदर एसटीज को पॉलिटिकल रिजर्वेशन होनी चाहिए, जो कि पूरे देश में थी। चूंकि यहां धारा तीन सौ सत्तर लगाई हुई थी और यहां के जो हुक्मरान थे एनसी, कांग्रेस और पीडीपी के, जिन्होंने सत्तर साल यहां गवर्नमेंट की, उन्होंने कभी भी गुजर बकरवालों को, गद्दी सिपियों को एसटी की जो पॉलिटिकल रिजर्वेशन पूरे देश में थी यहां कभी लागू नहीं होने दी। और आज ये बेहद खुशी की बात है, प्रसन्नता की बात है कि जम्मू कश्मीर में भारत का जब पूरा संविधान लागू हुआ, देश का पूरा कानून जब जम्मू कश्मीर में लागू हो चुका है, उसी के तत्वाधान में आज एसटीज को पॉलिटिकल रिजर्वेशन के माध्यम से नौ असेंबली की सीटें रिजर्व एसटीज के लिए कर दी गई।
मैं तमाम जो एसटी कम्युनिटी के हमारे भाई बंधु हैं, मैं उनको बधाई देता हूं, मुबारकबाद देता हूं कि 70 साल बाद सही उनको हक भारत सरकार ने दिया, उनको हक डीलिमिटेशन कमीशन और चुनाव आयोग ने दिया। इसी के साथ साथ जो हमारे शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी वर्ग को भी इस डीलिमिटेशन कमीशन द्वारा जो इंटरिम रिपोर्ट, जो ड्राफ्ट रिपोर्ट, जो रिकमेंडेशंस आई हैं, उनके लिए भी 7 सीटें आरक्षित की गई। साथियों, ये बहुत प्रसन्नता की बात है कि जम्मू कश्मीर के वो वर्ग जिनको 70 साल यहां दबाया गया था, अब उनको उनके अधिकार यहां मिल रहे हैं। जम्मू कश्मीर के अंदर 90 विधानसभाओं का गठन होगा और टोटल चूंकि पहले 87 असेंबली सेगमेंट्स थी, जिसमें से 4 लद्दाख में चली गई, तो 83 बची और 7 नई असेंबली सेगमेंट्स को बढ़ाया गया है। और ये जो 7 नई असेंबली की सेगमेंट्स यहां बढ़ाई गई हैं, उनमें कठुआ जिला, सांबा जिला, उधमपुर, रजौरी, डोडा, किश्तवाड़ और उसके साथ साथ उत्तरी कश्मीर के डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा को भी डीलिमिटेशन कमीशन ने एक लंबी एक्सरसाइज करने के बाद एक एक सीट बढ़ाने का उस इंटरिम रिपोर्ट में, उन रिकमेंडेशंस में सुझाव दिया है। साथियों, हम सब जानते हैं कि 70 वर्षों में हमेशा से ही जम्मू संभाग से एक आवाज उठती रही है कि जानबूझकर डेलिबरेटली जम्मू संभाग को इससे पहले इग्नोर किया जाता था डेवलपमेंट के कामों में, जब बड़े बड़े प्रोजेक्ट सैंक्शन होते थे और जब यहां पहले सीटों की हदबंदी की गई, विधानसभा का जब पहले गठन हुआ, उस वक्त भी बहुत बड़ी अनदेखी जम्मू संभाग के क्षेत्रों के साथ होती रही और उत्तरी कश्मीर के साथ भी होती रही। आज जब डीलिमिटेशन कमीशन ने सभी 90 सीटों के संदर्भ में अपनी रिकमेंडेशंस, अपनी ड्राफ्ट रिपोर्ट सबमिट की है, तो जो जानकारी हमें प्राप्त हो रही है उसके मुताबिक ऐसा प्रतीत हो रहा है कि डीलिमिटेशन कमीशन ने बहुत ईमानदारी और ट्रांसपेरेंसी से काम किया और आज समाज के हर वर्ग में इस बात की प्रसन्नता है कि यहां बहुत ईमानदारी के साथ चुनाव आयोग ने डीलिमिटेशन के साथ मिलकर जम्मू कश्मीर की विधानसभाओं के गठन को लेकर प्रयास किया। लेकिन साथियों, बहुत दुख की बात है कि जो जम्मू कश्मीर के अंदर जिन नेताओं ने यहां सत्तर साल राज किया, जो कई बार जम्मू कश्मीर के अंदर मुख्यमंत्री बने, जो केंद्र के अंदर मंत्री रहे, आज ऐसे सभी नेताओं को तकलीफ हो रही है कि क्यों समाज के वंचित, डिप्राइव्ड लोगों को जब इंसाफ मिल रहा है तो नेशनल कॉन्फ्रेंस, कांग्रेस और पीडीपी के नेताओं को बहुत तकलीफ हो रही है। आज जब कठुआ डिस्ट्रिक्ट को इंसाफ मिल रहा है, आज जब सांबा डिस्ट्रिक्ट को इंसाफ देने की बात आ रही है, आज जब जम्मू को उसका हक देने की बात हो रही है, आज जब उधमपुर हो, डोडा हो, किश्तवाड़ हो या रजौरी पुंछ हो, जब इन तमाम क्षेत्रों के साथ डीलिमिटेशन कमीशन और चुनाव आयोग ने जस्टिस किया तो नेशनल कॉन्फ्रेंस, कांग्रेस और पीडीपी के नेताओं को तकलीफ हो गई। जब चुनाव आयोग ने कुपवाड़ा जिला, जो उत्तरी कश्मीर में है, नॉर्थ और बॉर्डर का एरिया है, हिली टेरेन है, जब नॉर्थ कश्मीर के साथ चुनाव आयोग ने और डीलिमिटेशन कमीशन ने जब इंसाफ किया तो नेशनल कॉन्फ्रेंस, कांग्रेस और पीडीपी के नेताओं को तकलीफ हो गई। आज जब डीलिमिटेशन कमीशन और भारत के चुनाव आयोग ने जम्मू कश्मीर के अंदर गुज्जर, बकरवाल, गद्दी और सिप्पी, जो अभी तक एसटी की कैटेगरी में आते हैं, जब पहली बार एसटी वालों को डीलिमिटेशन कमीशन ने हक दिया और उनकी नौ सीटें यहां रिजर्व कर दी, तब एनसी, कांग्रेस और पीडीपी को तकलीफ हो गई। जब जम्मू कश्मीर में सात सीटें डीलिमिटेशन कमीशन ने शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी के लिए रिजर्व कर दी, तब एनसी, कांग्रेस और पीडीपी को यहां बहुत बड़ी तकलीफ हो गई। इसीलिए यह गुपकार गठबंधन का जो ड्रामा है, ये जम्मू कश्मीर की जनता देख रही है। सत्तर साल यहाँ नेशनल कॉन्फ्रेंस, कांग्रेस और पीडीपी के नेताओं ने जम्मू कश्मीर के अंदर रूल किया और उनको पूरे जम्मू कश्मीर जब वोट लेने होते थे तो जम्मू कश्मीर की बात, और जब हक देने की बारी आई, जब जम्मू संभाग को उसका हक मिलने लगा, तब नेशनल कॉन्फ्रेंस, कांग्रेस और पीडीपी के नेताओं को तकलीफ हो रही है।